नमस्कार दोस्तों, अगर आप भी YouTube पर वीडियोस अपलोड करते हैं और YouTube से पैसा कमाने के लिए जो YouTube का मोनेटाइजेशन का क्राइटेरिया है चार हज़ार घंटे और एक हज़ार सब्सक्राइबर, वो पूरा करने में आपको बहुत दिक्कत हो रही है, तो आपके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है, क्योंकि YouTube ने एक सितंबर से एक ऐसे फीचर को रोल आउट करना स्टार्ट कर दिया है जिससे आप अपने शॉर्ट्स के थ्रू भी अपने वॉच टाइम को कंप्लीट कर पाओगे। अब आपके मन में एक क्वेश्चन उठेगा कि शॉर्ट्स का वॉच टाइम काउंट नहीं होता तो शॉर्ट्स के माध्यम से हम अपने वॉच टाइम को कंप्लीट कैसे करेंगे? जी आप बिल्कुल सही हैं, शॉर्ट्स का वॉच टाइम कंप्लीट नहीं होता। अगर आपको ध्यान में हो तो यूट्यूब ने कुछ टाइम पहले एक अपडेट के बारे में अनाउंस किया था, जिसमें यूट्यूब ने बताया था कि अब आप अपने शॉर्ट्स की डिस्क्रिप्शन में या फिर कमेंट बॉक्स में किसी प्रकार का कोई लिंक शेयर नहीं कर पाओगे। अगर आप लिंक शेयर करते भी हो तो वो क्लिकेबल नहीं होगा। इसी के साथ साथ यूट्यूब ने यह भी बताया था कि अब आप अपने शॉर्ट्स पर कुछ इस तरीके से एक लिंक शेयर कर पाओगे जिससे आप अपनी शॉर्ट्स की जो ऑडियंस है उसको लॉन्ग वीडियो पर अपने भेज सकोगे। और आपको तो पता है कि शॉर्ट्स वीडियो पर जो ट्रैफिक आता है वो बहुत ज्यादा आता है, और आप अपने शॉर्ट्स वीडियो पर लॉन्ग वीडियो के लिंक को शेयर करते हो और उस ट्रैफिक को लॉन्ग वीडियो पर डाइवर्ट करने में सक्सेस हो जाते हो तो आपके लॉन्ग वीडियो पर व्यूज बढ़ेंगे, जिससे आपका वॉच टाइम बहुत जल्दी जल्दी कंप्लीट हो जाएगा। तो इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि कैसे आपको इस ऑप्शन का यूज करना है, कहां पर आपको वो देखने को मिलेगा और क्या उसका नाम रहने वाला है। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। चलिए चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन पर और देख लेते हैं कैसे आपको उसको यूज करना है। तो हम आ चुके हैं मोबाइल की स्क्रीन पर। सबसे पहले आपको अपने यूट्यूब चैनल को क्रोम ब्राउजर के अंदर ओपन कर लेना है और यहाँ पर ऊपर आपको कस्टमाइज चैनल का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको कर देना है टैप। तो यहाँ पर वाईटी स्टूडियो है वो क्रोम ब्राउजर के अंदर ओपन हो चुका है और यहाँ पर लेफ्ट साइड में आपको ऊपर से सेकंड नंबर ऑप्शन है वो कंटेंट का रहेगा, उस पर आपको कर देना है टैप। तो इस पर टैप करते ही आपने अपने YouTube channel पर जितने भी लॉन्ग वीडियो या शॉर्ट वीडियो अनलिस्टेड हो, पब्लिक हो, जितने भी अपलोड कर रखे हैं वो आपको यहाँ पर शो हो जाएंगे। अगर आपने अभी अभी कोई शॉर्ट्स अपलोड किया है जो अनलिस्टेड है, उससे ट्रैफिक को डाइवर्ट करना चाहते हो, उस पर लिंक शेयर करना चाहते हो, या फिर आपने पहले कोई शॉर्ट्स अपलोड किया था जो आपने पब्लिक कर रखा है उससे ट्रैफिक को डाइवर्ट करना चाहते हो, तो दोनों ही कंडीशन में सेम प्रोसेस रहने वाला है। तो जिस भी शॉर्ट्स से आप ट्रैफिक को डाइवर्ट करना चाहते हो, उस पर लिंक शेयर करना चाहते हो, तो उस शॉर्ट्स को आपको सिलेक्ट कर लेना है और आपको उस पर टैप कर देना है। और टैप करते ही आपके सामने कुछ इस तरीके की विंडो ओपन हो जाएगी और जहां से आप अपने वीडियो पर एंड स्क्रीन लगाते हो वहीं पर आपको एक नया ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, रिलेटेड वीडियो। और यही वो ऑप्शन है जहां से आप अपने शॉर्ट्स वीडियो पर अपने किसी दूसरे यूट्यूब वीडियो का लिंक शेयर कर सकते हो। और लिंक शेयर करने के लिए आपको इस पेंसिल के आइकन पर टैप करना है और आपके सामने आपने जितने भी आज तक वीडियो अपलोड किए हैं वो ओपन हो जाएंगे। तो आप यहां से कोई भी वीडियो जिस पर आप ट्रैफिक को डाइवर्ट करना चाहते हो वो सिलेक्ट कर सकते हैं। जैसे मैं ये सिलेक्ट कर लेता हूं तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि उस वीडियो का लिंक यहाँ पर ऐड ऑन हो चुका है और यहाँ ऊपर आपको सेव का बटन दिखाई दे रहा होगा, यहाँ से आपको कर देना है सेव। तो अब हम ये शॉर्ट्स प्ले करके देखने वाले हैं क्या वो लिंक ऐड हुआ है या नहीं हुआ और वो लिंक वर्क भी करने वाला है या नहीं। तो आप देख सकते हैं कि जिस शॉर्ट्स पर हमने लिंक को ऐड किया था वो लिंक यहाँ पर ऐड हो चुका है और इस लिंक पर जैसे हम टैप करते हैं तो हमने जिस लॉन्ग वीडियो का लिंक शेयर किया था वो यहाँ पर ओपन हो जाता है। तो इसी तरीके से आप भी अपने शॉर्ट्स पर लिंक को शेयर करके अपने लॉन्ग वीडियो पर व्यूज बढ़ा सकते हैं और व्यूज बढ़ेंगे तो आपका वॉच टाइम और सब्सक्राइबर ऑटोमेटिक कंप्लीट हो जाएंगे। तो ये था रिलेटेड वीडियो का कॉन्सेप्ट। आपको ये अपडेट मिला या नहीं मिला कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें क्योंकि टेक से रिलेटेड ऐसा नॉलेजेबल कंटेंट आपको यहाँ पर मिलता रहता है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.